कहते हैं F&O सट्टेबाजी है, ठीक है मान लिया, तुम बंद करो ना चाचा, तुम रखे काहे हो? इसके साथ कभी टैक्स लगा देंगे तीस परसेंट, कभी ये कर देंगे, कभी हम एक्सपायरी घटा देंगे, कभी बड़ा, इतना लफड़ेबाजी चल काहे रहा है भैया? देखो हमको ये नहीं समझ आ रहा कि मजाक चल रहा है लोगों के साथ या फिर लोगों का क्या किया जा रहा है। कारण ये है कि आज कुछ नए प्रपोजल्स आए हैं सेबी के पास, जो सेबी शायद इसको लागू कर दे। प्रपोजल ये है कि चार से चार से पाँच गुना बड़ा लॉट साइज हो जाएगा। अभी जो आप ऑप्शंस बायर हैं, स्पेशली ऑप्शन बायर बोल रहा हूँ, ऑप्शन सेलर नहीं। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ आगे चल के पता चलेगा आपको। अभी अगर आप मान लो बैंक निफ्टी का पंद्रह का लॉट खरीद लेते हो, एक लॉट आपको पंद्रह का मिल जाता है, तो चार से पाँच गुना हो जाएगा। चालीस हो सकता है, पचास हो सकता है, पैंतालीस हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब ज़्यादा पैसा आपको देना पड़ेगा नहीं ट्रेड करने के लिए। मोटा मोटी ये समझो कि अभी आठ से दस हज़ार रुपये में जो ऑप्शन बाइंग में आपकी ट्रेडिंग शुरू हो जाती है, वो शुरू होगी पैंतालीस पचास हज़ार या साठ हज़ार में जाकर के, यानी कि ज़्यादा पैसा आपको देना पड़ेगा Option Trading करने के लिए। अगली बात क्या है कि एडवांस मार्जिन डिपॉजिट आपको करना पड़ेगा ऑप्शन सेलिंग की तरह। ऑप्शन सेलिंग में क्या होता है, देखो पहले के टाइम पे क्या होता था, जब ऑप्शन सेलिंग का कॉन्सेप्ट आया था तो वहां पर पहले मार्जिन नहीं लगते थे, जितने का प्रीमियम आप बेच रहे हो उतना ही पैसा दे दो। लेकिन बाद में धीरे धीरे रूल आया कि मार्जिन एक्स्ट्रा डिपॉजिट करके रखो भैया। मार्जिन एक्स्ट्रा डिपॉजिट करने का मतलब समझाता हूं। जैसे आप कहते हो कि मैं दस रुपए की चीज़ बेच रहा हूं, तो दस रुपए दे दो और दस रुपए की चीज़ बेच दो। लेकिन बाद में ये रूल आया कि ठीक है दस रुपए की चीज़ बेचनी है तो दस नहीं, मेरे पास कम से कम पंद्रह बीस पच्चीस तुम जमा करके रखो और दस रुपए की चीज़ बेचो। इसको कहते हैं एक्स्ट्रा मार्जिन। ये सिर्फ ऑप्शन सेलिंग में था, लेकिन अब ये ऑप्शन बाइंग में भी आ सकता है। प्रपोजल है ये कि आप अभी एक्स्ट्रा मार्जिन डिपॉजिट करो भैया, जैसा ऑप्शन सेलिंग में होता है। उसके बाद हाई मार्जिन डिपॉजिट होगा नियर एक्सपायरी। एक्सपायरी के पास आते आते आपका प्रीमियम सस्ता होता चला जाता है। अब सस्ता होने की वजह से ज़्यादा लोग कूदते हैं इसमें। क्या कॉन्सेप्ट है, जीरो टू हीरो है, एक रुपये लगा के सौ बना लेंगे भैया। तो इस चक्कर में ज़्यादा लोग कूदते हैं, ज़्यादा लोग दाव लगाते हैं, लेकिन डेटा ये है कि मैक्सिमम लोगों का लॉस ही होता है। ये डेटा तो भैया कितने दिनों से घूम रहा है, दस में से नौ ऑप्शन ट्रेडर लॉस में है। तो एक्सपायरी में ज़्यादातर ज़्यादातर लोग कमाते नहीं हैं, ज़्यादातर लोग गंवाते हैं, सस्ते के चक्कर में मरते हैं, ये डेटा है। तो इसीलिए एक्सपायरी के पास आते आते और ज़्यादा मार्जिन आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा, ये भी प्रपोजल है। उसके बाद एक एक्सपायरी हो जाएगी वीकली। अभी क्या है, डेली का जो एक्सपायरी है आपका, कभी फिन निफ्टी, कभी मिड निफ्टी, कभी निफ्टी, कभी बैंक निफ्टी, कभी ये निफ्टी, कभी वो निफ्टी, कभी फलना निफ्टी, कभी चिलना निफ्टी, चल रहा है ना ये खेल। तो अभी अब एक ही हो जाएगा, ये प्रपोजल है। अब देखो इसमें <laughs> मेरी कुछ चीजें हैं, मैं अपनी बात अब रखता हूं। देखो सर, हुआ क्या, ज्यादा दिनों की बात नहीं है, कुछ ही दिनों पहले बैंक निफ्टी का लॉट 25 का हुआ करता था। बैंक निफ्टी का लॉट 25 से घटा करके 15 कर दिया गया। अच्छा, उससे भी कुछ ही दिनों पहले, ज्यादा नहीं बात है, शायद मुझे लग रहा है 3-4 महीने, 6 महीने या फिर साल के अंदर ही अंदर ही होगा। वो जो 25 का लॉट बैंक निफ्टी का था, 50 का हुआ करता था। वो 50 का लॉट पहले 25 का लॉट किया गया और 25 का लॉट फिर 15 किया गया। अच्छा, उसके साथ साथ एक या दो दिन एक निफ्टी का होता था, एक बैंक निफ्टी का होता था। पांचों दिन आपने एक्सपायरी ले आए। अच्छा, ये सब चीजें करने वाला कौन है? क्या ऐसा हुआ कि ये जो प्रपोजल अभी सेबी के पास है, सेबी जो लागू करने वाली है या हो सक, कर सकती है लागू, पहले वाला प्रपोजल किसने लागू किया था? वो 50 का 25 किया, 25 का वो किसने किया था? वो भी नहीं, वो भी नहीं सेबी ने किया था क्या? हाँ, वो भी नहीं सेबी ने किया था। अच्छा, दो एक्सपायरी को 5 एक्सपायरी किसने बनाया था? वो भी नहीं सेबी ने बनाया था। तो सेबी अभी फिर वो क्यों कर रही है? जब ऐसा है तो मतलब सेबी पहले लॉट घटाती है और अब कह रही है लॉट बढ़ाएंगे। मतलब पहले सेबी कुछ ऐसा कर रही थी कि ज्यादा से ज्यादा नए लोग Option Trading में आए, रिटेलर्स कम से कम पैसे में Option Trading कर पाए, लेकिन अब कह रही है नहीं नहीं हम ज्यादा पैसा लेंगे। तो हमें यह नहीं समझ आ रहा कि सेबी पहले सही डिसीजन ले रही थी या अभी सही डिसीजन ले रही थी। क्या सेबी को यह एहसास हुआ है कि हमने पहले गलत किया था, अभी सही कर रहे हैं? पता नहीं, मुझे भी नहीं पता, मैं भी कंफ्यूज हूं, वो आप पर छोड़ता हूं। कुछ ऐसा मुझे साउंड कर रहा है कि किसी आदमी को, कोई आदमी दारू नहीं पीता है और उसको दारू पिलाओ, हालांकि एग्जांपल Option Trading के साथ गलत है, लेकिन चलो ले लेते हैं। दारू पियो भैया, पियो पियो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, एक एक पैग ले लो, एक पैग ले लो। और अब वो जब नशेड़ी बन चुका है और अब हम ज्ञान देने आ जाएं, हम ही ने नशा लगाया उसको, हम ही ने नशे की लत लगाई, लेकिन अब हम ज्ञान देने आ गए, नहीं नहीं बहुत बहुत गलत बात, दारू बहुत गलत बात, बिल्कुल नहीं पीना, लीवर खराब हो जाएगा, बहुत गलत। अरे तुम ही ने तो पहले बोला था कि बहुत बढ़िया चीज है, पियो पियो पियो, सारा गम भूल जाओगे। कुछ ऐसा ही होते हुए दिख रहा है क्या हमको? तो देखो मुझे भैया कुछ ऐसा ही देखता हुआ दिख रहा है, बाकी आप बताओ, डायरेक्टली नहीं कह सकते, क्या ही बोले यार, मैं खुद ही कंफ्यूज हूं। ये चल क्या रहा है? पहले वैज्ञानिक लोगों को एक्सपेरिमेंट करना होता तो वो चूहों पे एक्सपेरिमेंट करते थे, हैं? स्टॉक मार्केट में एक्सपेरिमेंट करना है तो किस पे, कुत्ता बिलाई चूहों पे थोड़ी करेंगे, इंसानों पे ही करेंगे ना। मुझे ये नहीं समझ आ रहा अभी एक्सपेरिमेंट चल रहा है या पहले एक्सपेरिमेंट चल रहा था, क्या चल रहा है ये? मैं बड़ा रूड बोल रहा हूं <laughs> लेकिन मैं भैया है तो है। देखो कहते हैं, अभी जैसे एग्जाम्पल भी मैंने दारू के साथ ले लिया, वो गलत एग्जाम्पल था।
कहते हैं F&O सट्टेबाजी है, ठीक है, मान लिया सट्टेबाजी है, और सेबी भी ये जान रही है, सरकार भी अगर ये जान रही है कि सट्टेबाजी है तो तुम बंद करो ना चाचा, तुम रखे काहे हो? इसके साथ कभी टैक्स लगा देंगे तीस परसेंट, कभी ये कर देंगे, कभी हम एक्सपायरी घटा देंगे, कभी बड़ा, इतना लफड़ेबाजी चल काहे रहा है? अगर ये सच में जुआ है, सच में सट्टेबाजी है, आप बंद काहे नहीं कर रहे? हमको तो इसका जवाब दो, बंद करो इसका, सारा खेल ही खत्म करो। लेकिन खेल भी नहीं खत्म करना है। एसटीटी आता है, जीएसटी आता है, ब्रोकरेज से टैक्स आता है, और अलग से तीस परसेंट वाला जो खबर है वो भी आ गया, तो फिर तो इतने सारे कलेक्शन जब टैक्स के हो रहे हैं तो कैसे बंद कर दें? नहीं, बंद भी नहीं करना है इसको, नहीं नहीं, F&O बंद नहीं कर सकते, लेकिन सट्टेबाजी है, सट्टेबाजी है, लेकिन बंद भी नहीं करना है। चल क्या रहा है? मैं इसी बात पे तो कंफ्यूज हूं। अगर सच में सट्टेबाजी है बंद करो, और नहीं सट्टेबाजी है आपकी, अगर सच में ये चिंता है कि दस में से नौ ट्रेडर लॉस में है, इसलिए हमको भैया लॉट साइज बड़ा किया जाए, ज्यादा पैसा लगेंगे तो लोग कम आएंगे। सर जिस जिस एक बात बताओ, जिस जिस जगह पे दारू महंगा हुआ, फिर मैं दारू से कंपेयर कर रहा हूं, हालांकि गलत है ये, मैं इसलिए कह रहा हूं कि आदमी को जिस चीज को करने का लत लग जाता है ना सर, उसका रेट आप कितना ही महंगा करो आदमी छोड़ता नहीं है। ठीक है, इस बात को कहने में मैं जरा भी नहीं कतराऊंगा कि Option Trading भी एक लत के जैसा है, ट्रेडिंग ही एक लत के जैसा है। जिसको लग गया, जिसको लॉस भी हो रहा है, वो फिर भी करेगा, वो एक गलत पार्ट है, वो एक गलत पार्ट है। लेकिन मैं कहता हूं, क्या सारे लोग ऐसे ही करते हैं क्या? क्या सारे लोग सट्टेबाज ही हैं क्या? नहीं सर, सारे तो सट्टेबाज नहीं है ना। कुछ लोग तो जेन्युइनली थोड़े पैसे से ट्रेडिंग शुरू हो जाती है, इसलिए आए, सीखे, महीनों लगाए और अब थोड़ा बहुत पैसा बनाने लग गए, अपना घर भी चला रहे हैं। उन लोगों का तो सोच ही नहीं रहा फिर हम। और आप कहते हो नहीं नहीं ट्रेडिंग तो उनके लिए बना ही नहीं, तो आप ही ने तो कुछ दिनों पहले बनाया था ना। पचास का लॉट क्यों पंद्रह किया फिर, पहले पच्चीस किया, क्यों किया फिर? वो बेचारे छोटे छोटे ट्रेडर दस पंद्रह हजार लग के ट्रेडिंग सीख गए और अब कमाने लग गए। नहीं, नहीं हम तो ऐसे रिटेल ट्रेडर के लिए है ये नहीं, ऑप्शन रिटेल ट्रेडर के लिए नहीं है ये। तो पहले काहे घुसवाए थे उसको, अब तो घुस गया, अब उसका क्या होगा? नहीं अब तो पैसा लेके आए, ठीक है, अब आप जो कहेंगे वो तो होगा ही ना। <laughs> लेकिन मुझे, मुझे समझ ही नहीं आ रहा भैया ये क्या चल रहा है। आपको समझ आ रहा है कुछ? पहले कभी वो तीस परसेंट वाली बात आती है, कभी ये आता है। ये मैं टोटली आप पर छोड़ता हूं। कमेंट बॉक्स में पढ़ना, मैं मतलब लिखना मैं पढ़ना चाहूंगा आप लोगों की क्या राय है इस पर। ये जो चल रहा है, कभी तीस परसेंट टैक्स, कभी ये सब चीजें। देखो एक चीज के फेवर में हूं मैं, वीकली एक्सपायरी एक दिन हो, ये मुझे लग रहा है ठीक है, लेकिन हर चीज के दो पहलू हैं यार, हर चीज के दो पहलू हैं। कुछ लोगों के लिए ठीक है, कुछ लोगों के लिए खराब है। अब एक्सपायरी में चलो ठीक है, ज्यादातर लोग पैसे गंवा रहे हैं, ज्यादातर लोग पैसे लूज कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोग एक्सपायरी में पैसे कमा भी तो रहे हैं, उनका क्या?
उनका क्या? और आप अगर ये कहते हो कि उन एक परसेंट के लिए हम नहीं सोचेंगे, भैया हमको तो 99% लोग जो पैसा गंवा रहे हैं हमको उतना उसका सोचना है। मैं फिर एक सवाल करता हूं सर, दुनिया की ऐसी कौन सी इंडस्ट्री है जहां पर पीक पे जाने वाले लोगों की संख्या एक परसेंट से ज्यादा है? कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है दुनिया की? बिजनेस, जॉब में कितने लोग सीईओ बन जाते हैं, बिजनेस में कितने लोग मिलियनेयर बन पाते हैं, सर ट्रेडिंग में कितने लोग सफल हो पाते हैं? मुझे तो कोई ऐसी इंडस्ट्री नहीं दिखती जहां वन परसेंट से ज्यादा सक्सेस रेशियो है। कितने लोग अंबानी हैं, कितने लोग टाटा हैं। तो बड़ा अजीबो गरीब खेल चल रहा है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप बताना। अगर सही चीज मेरे से अगर कोई पूछे, मैं अगर अपनी राय दूं, थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है। अगर थोड़ी सी मेहनत करती है जो डिसीजन मेकर्स हैं, हालांकि देखो अभी क्लियर कुछ भी नहीं है, हम सीधा दोष नहीं दे सकते ये क्यों कर दिया, किया उन्होंने अभी कुछ नहीं है, ये सिर्फ प्रपोजल प्रपोजल चल रहा है। जब करेंगे तब बात करेंगे तो वो ज़्यादा सही है। अभी तो हम आपसी में डिस्कशन कर रहे हैं, हम और आप जनता डिस्कस कर रहे हैं, किया उन्होंने भी कुछ नहीं है। और मेरे हिसाब से अगर पूछो कि क्या हो सकता है, तो मैं तो कहूँगा एंट्री बैरियर डाला जा सकता है। एंट्री बैरियर कहने का मतलब जिस जगह पर कोई भी घुस सकता है वहां पर फेलियर रेशियो ज़्यादा होगा ही होगा। जैसे आईएएस बनने के लिए एक बहुत बड़ा टफ एग्जाम है, इसलिए लिमिटेड लोग पहुंचते हैं। अगर उसका आसान कर दिया जाए, अगर फ्री में घुसा दिया जाए तो सबका आईएएस बन जाएगा, फिर आईएएस की वैल्यू क्या रहेगी? तो ट्रेडिंग में एक एंट्री बैरियर क्रिएट किया जा सकता है सर। एंट्री बैरियर क्रिएट करने का तरीका तीस परसेंट टैक्स या फिर ज़्यादा पैसा लेकर के, इसके बजाय ज़्यादा बेहतर तरीका यह हो सकता है कि आप एग्जामिनेशन कंडक्ट करा सकते हैं। आज किसी को एडवाइजरी का बिजनेस शुरू करना है, किसी को इन्वेस्टमेंट एडवाइजर बनना है, या किसी को रिसर्च एनालिस्ट बनना है, या किसी को म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर बनना है, आप एग्जाम तो कराते ही हैं ना, सेबी का एग्जाम होता है, एनआईएसएम सर्टिफिकेशन करने के बाद वो बन जाते हैं। तो ऐसे ही मैं कहता हूं ट्रेडर बनने के लिए एग्जाम क्यों नहीं हो सकता? हाँ, उसमें थोड़ी मेहनत बनेगी, उसमें थोड़े लोग लगाने पड़ेंगे। ट्रेडर बनने के लिए आप एग्जाम निकालिए ना, ऑप्शन ट्रेडर बनना है, Option Trading करना है, ये एग्जाम पहले पास करो। अगर ये एग्जाम तुम पास कर लेते हो तभी तुम Option Trading कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते। इससे बढ़िया क्या होगा सर, इससे बढ़िया क्या होगा? और हर जगह यही चल रहा है ना, मतलब आप आईएएस का फील्ड देखो, आईआईटी देखो, मेडिकल देखो, आपका इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी, इन्वेस्टमेंट जितने बहुत सारी चीजें हैं, सबके लिए तो एग्जाम कराते हैं ना। ट्रेडिंग के लिए भी एग्जाम डाल दो ना एक, कितना बढ़िया हो जाएगा, प्योर लोग आएंगे। अब उसमें कोई दस हजार से करना चाहे, पांच हजार से करना चाहे, पांच लाख से करना चाहे, आपका टेंशन ही खत्म। आपने तो पहले एंट्री बैरियर डाल रखा हो, इतना बढ़िया एंट्री बैरियर, मुझे नहीं लगता कि इससे बढ़िया एंट्री बैरियर कुछ हो सकता है। काबिल लोग आएंगे, अच्छे लोग आएंगे, जुआ खेलने वाले लोग नहीं आएंगे, जिनमें दम नहीं होगा एग्जाम निकालने का वो नहीं आएंगे। लेकिन ये क्या बात हुआ, तीस परसेंट टैक्स ले लेंगे, हैं? खैर जो भी हो, आप कमेंट बॉक्स में पढ़ाना, मैं पढ़ूंगा, सारे कमेंट पढ़ूंगा, एक एक पढ़ूंगा।